सूरे के नक्षत्र परिवर्तन से अब चमक उठेगी कई राशियों की किस्मत अब 31 मार्श तक शनी के उत्तरा भादरपद नक्षत्र में रहेंगे सूरे जोतिश के 27 नक्षत्र में इस नक्षत्र को माना जाता है बेहद महत्वपून इस नक्षत्र में जन में लेने वाले लोग समाज में अपनी अलग पहचान बनाते हैं और उनकी फैन फॉलूइंग भी जबरदस्त होती है नमस्कार सचरीकाल आदाब दोस्तों मैं हूँ गुर्मीत बेदी मेरे यूट्यूब चैनल अस्टालोजर गुर्मीत बेदी में आपका स्वागत है दोस्तों सूर्या ने नक्षत्तर परिवर्तन कर लिया है 17 मार्श की राद को वे पूरो भाधरपद नक्षत्तर से निकल कर उत्रा भाधरपद नक्षत्तर में आ गए है 31 मार्श तक यहीं रहने वाले हैं जिस तरह सूर्या का राशी परिवर्तन बहुत माइने रखता है न उसी तरह सूर्या का नक्षत्तर परिवर्तन भी जोतिश में काफी हलचल मचाता है सुर्या पूरो भादर पदनक्षत्र से निकलकर उत्र भादर पदनक्षत्र में आ गए है और इस सनक्षत्र के स्वामी शनी है और राशी मीन है और राशी के जो स्वामी है वो देव गुरु बरस्पती है उत्रा भादरपद नक्षत्र पर इसी वजा से शनीदेव और भरस्पति दोनों का परभाव रहता है इसलिए इस नक्षत्र को जोतिश में बहुत इखास माना जाता है हमारे 27 नक्षत्र होते हैं, उसमें ये 26 नक्षत्र है इस नक्षत्तर में जन्म लेने वाले विक्ति बहुत अच्छे वक्ता होते हैं अच्छे दोस्त होते हैं, अच्छे ओरेटर होते हैं, बहुत मेंती होते हैं इसी नक्षत्तर में अब सुर्य दिवा गए है इस नक्षत्तर में गोचर करते हुए पर कई राशियों की किस्म चमकाने वाले हैं तोस्तो सुर्या को जोतिश में ग्रहों का राजा कहा जाता है तोकि इसकी उर्जा से ही दुनिया चलती है यही विक्ति को सफलता प्राक्रम, कन्फिडेंस देते हैं चोतिश में और हमारे शाष्त्रों में सुर्या को आत्मा का कारक होने के साथ साथ हमारे मान समान का प्रतिक भी बाना जाता है जिस विक्तिकी कुंडली में सुर्या मजबूत होते हैं उसे समाज में मान समान और समरिद्धी की प्राप्ती होती है सुर्य ऐसे ग्रह हैं जो कभी वक्रगती नहीं चलते सुर्य देव को परतिक्ष देवता कहा जाता है तो हमें परति दिन दर्शन देते हैं शाष्त्रों में इनकी उपासना से मिलने वाले शुप फलों के लंबी सुची है धार्मिक मानेताओं की बात करें तो ये टाकत के नोकरी के अधिकार के यश्च के देवता है इनकी पूजा विदी विधान से करने से उप्रोक्त बनो कामना ही पूरी होती है सुर्यान के नकशतर परवरतन से जिन राशियों को जबरदस्त लाब होने वाला है उनमें पहली राशी जो है भागयाशाली राशी जो है वो प्रिशव राशी है प्रिशव राशी के जात्कों के लिए सुर्य का नक्षत्तर परिवर्तन बहुत लाबकरी है लंबे समय से चले आ रहे हैं विवादों से मुक्ती मिलेगी इंकम बड़ेगी हर काम में सफलता हसल होगी रुकी पड़ी योजनाएं तेजी से पूरी होगी आपकी आर्थिक सिती बैटर होगी परिवार का आपको पुरा साथ मिलेगा कैरियर में भागया कभी साथ मिलेगा नोक्री में परमोशन के योग बन रहे हैं उंचा ओदा पाने के योग बन रहे हैं बिजनस में सफलता और लाब के योग बन रहे हैं और आपका कैरियर तेजी से रफतार पकड़ेगा दूसरी भागये शाhtनी राशी मिथों राशी है जो सुर्य की मित्तर राशी है सुर्य का उत्तर भादरपद नक्षत्तर में परवेश करना मित्रों नाशी वालों के लिए भाग्या का पूरा साथ देने वाला है आप साहस का परिचे देंगे अध्यातम की तरब भी सिप्रिचुलिजम की तरब भी आपका जुकाब होगा जीवन में कोई बड़ी खुश खबरी आपको मिलेगी नोक्री के सिलसले में आप विदेश जातराएं भी हो सकती है और सेविंग करने में भी आप कामयाब रहेंगे लव लाइफ भी आपके बहतर होगी पिसरी भाग्यशाली राशी कन्या राशी है कन्या राशी वालों को आप परत्याशित धन लाब मिल सकता है आई के नई शुरूत बनेंगे धन इकठा करने में भी आप कामयाब रहेंगे नोक्री में आपके काम की तारीफ होगी आपके कोशल आपके मेहनत को देखकर कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको सौंपी जा सकती है कैरियर के समंद में आप यात्राइं करेंगे विदेश यात्राइं भी हो सकती है इससे आपको लाब मिलेगा बिजनस की बात करें तो लाब मिलने की संभावना है अपने जो आपके परतिस परदी है उनको अपकरी टकर देते हुए नजर आएंगे और रिष्टों की बात करें तो समय खुशनुमा रहेगा चोथी भागेशाली राशी मीन दाशी है मीन दाशी वालों के कई अठके हुए काम बनते चले जाएंगे विदेश जाने की को फाइल लगाई है तो अच्छी ख़बर सुनने को मिलेगे आपके आर्थिक सिती बैटा रहेगी और आपको धन कमाने में काम्याब रहेगे विवाहिक जीवन मदोर रहेगा लव लाइफ आपकी बेतर रहेगी रोमांस के आपको मौके में लेंगे वाज की पोश्ट में बस इतना ही इसी तरह की जानकारियों के लिए मेरे यूट्यूब चैनल अस्टालजर गुर्मीत पेटी से जुड़े रहेए आपका बहुत बहुत आभार मैं हूँ गुर्मीत पेटी